हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 13.1 प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं क्या है। Assume that each born child is equally likely to be a boy और ए गर्ल। यहाँ पे क्या कर रहा है, बोर्न चाइल्ड की बात कर रहा है, वो क्या है, इक्वली लाइकली दे रखा है यहाँ पे इवेंट बॉय और गर्ल का, मतलब या तो बॉय हो सकता है या गर्ल हो सकता है। कोई कोई परसेंटेज नहीं दे रखी कि चांसेस ज्यादा गर्ल के हैं या बॉय के हैं, दोनों क्या है, इक्वली लाइकली दे रखे हैं। If a family has two children, अगर किसी फैमिली में दो बच्चे हैं, what is the conditional probability that, यहां तक ध्यान से देखना, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी किसकी निकालनी है, that both are girls given that the youngest is a girl और सेकंड में at least one is a girl. Conditional probability किसकी किसके रिस्पेक्ट में निकालनी है, यहां पे देखो क्या कहा है, बोथ आर गर्ल्स, इसका इसके रिस्पेक्ट में और इसके रिस्पेक्ट में, दोनों के रिस्पेक्ट में हमें क्या निकालनी है, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी निकालनी है। तो यहां पे देख लो टोटल सैंपल स्पेस क्या हो जाएंगे, total sample space, total sample space का मतलब क्या है, यहां पे हमें ध्यान से देखो बच्चों, उसने क्या कहा है, दो बच्चे हैं किसी फैमिली के अंदर और दोनों बच्चे इक्वली लाइकली बॉय और गर्ल हो सकते हैं। तो यहां पे क्या हो सकती है, यहां पे सैंपल स्पेस दोनों की दोनों लड़कियां भी हो सकती हैं, एक लड़की एक बॉय भी हो सकता है, बड़ा बॉय और एक गर्ल भी हो सकती है, और दोनों के दोनों फैमिली के अंदर बॉय भी हो सकते हैं। यही तो प्रोबेबिलिटी बनेगी, टोटल सैंपल स्पेस बनेंगे। अब आप खुद से सोच लो, अगर मान लो आपकी फैमिली में दो बच्चे हैं तो उन दो बच्चों में अगर किसी को नहीं पता तो वो कंडीशन क्या बनाएगा, दोनों बॉय भी हो सकते हैं भाई फैमिली में, दोनों गर्ल भी हो सकती हैं, एक गर्ल एक बॉय भी हो सकता है, और या फिर बड़ा बॉय और छोटी गर्ल भी हो सकती है। ये हमारे पास टोटल क्या आ गए, सैंपल स्पेस हो गए। अब ई इवेंट देखो उसने क्या कहा है, इवेंट ई में उसने क्या कहा है, both girls, both girls, both girls का मतलब क्या है, क्या होगा, जी और जी, इसको हटाएंगे, यही तो इवेंट आएगा हमारे पास, दोनों गर्ल होनी चाहिए तो जी और जी हो जाएगा। उसके बाद देखो यहां पे उसने क्या कहा आगे, द यंगेस्ट is girl, तो एफ इवेंट क्या हो जाएगा, यहां पे ध्यान से देखो बच्चों, बिल्कुल अच्छे से समझो, youngest is girl, youngest girl इसमें भी है इसमें भी है, तो दो हो गए हमारे पास यंगेस्ट गर्ल। कौन कौन से एलिमेंट आ गए हमारे पास, गर्ल गर्ल भी हो सकती है और गर्ल बॉय भी हो सकता है। इसमें यंगेस्ट क्या हो गई हमारे पास, गर्ल हो गई। अब हमें क्या निकालना है, यहाँ पे इंटरसेक्शन देखना है पी ऑफ ई और एफ का। हमें क्या फाइंड आउट करना है बच्चों, conditional probability P of E by F निकालनी है, किसके इक्वल होगी, probability of E intersection F upon में प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ, यही तो होगी बच्चों। तो यहाँ पे हम क्या निकाल लेते हैं, ई और एफ का इंटरसेक्शन। तो यहाँ पे ई इंटरसेक्शन एफ क्या आ जाएगा, ध्यान से देख लो, इन दोनों में कॉमन क्या है, गर्ल गर्ल, अब हमें probability of E intersection F चाहिए, क्या होती है? नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम कितने हैं? एक। टोटल आउटकम कितने थे? 4, तो वन बाय फोर प्रोबेबिलिटी आ गई। प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ देख लो क्या होगी, एफ के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं? 2, और टोटल कितने थे? 4, तो ये क्या आ गया हमारे पास? वन बाय टू आ गई। वैल्यू पुट कर दो, ए इंटरसेक्शन एफ में वन बाय फोर अपॉन में वन बाय टू, सिंप्लीफाई कर लो, one by four into two by one, तो टू टू जा फोर, तो क्या प्रोबेबिलिटी आ गई? वन बाय टू प्रोबेबिलिटी आ गई। किसकी? P of E by F की कंडीशनल प्रोबेबिलिटी। क्लियर हुई बात, समझ में आई, कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड पार्ट के अंदर चल पड़ते हैं। सेकंड के अंदर क्या कहा है उसने, ये तो हमारी रहेगी ई जो इवेंट था क्या किसका था? बोथ गर्ल्स का। बोथ गर्ल्स में हमारी क्या थी? गर्ल और गर्ल। ये तो हमारा बेस इवेंट हो गया जो हमारा न्यूमरेटर में होता है, और डिनोमिनेटर में जिसके रिस्पेक्ट में हम निकाल रहे हैं, तो यहां पे at least one is a girl. इसमें क्या कहा है? एफ इवेंट क्या हो जाएगा अब? At least one is a girl, एक गर्ल होनी चाहिए। तो इसके अंदर देखो क्या आ जाएंगे, इसमें भी एक गर्ल है, इसमें भी एक गर्ल है, इसमें भी एक गर्ल है, दो गर्ल बेशक हो जाए, एटलीस्ट वन का है उसने कम से कम एक होनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा बेशक हो सकती है कितनी भी। तो क्या क्या आ जाएंगे? गर्ल गर्ल, गर्ल बॉय और बॉय गर्ल। अब यहां पे हमें क्या चाहिए? ई इंटरसेक्शन एफ चाहिए। ई इंटरसेक्शन एफ क्या आ जाएगा हमारा? गर्ल गर्ल आ जाएगा। तो इसकी प्रोबेबिलिटी अगर मैं निकालूं ई इंटरसेक्शन एफ की, तो इसमें तो एक ही एलिमेंट है, अपॉन में टोटल सैंपल स्पेस कितने थे? वन बाय फोर आ गई। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ इवेंट क्या हो जाएगी, यहाँ पे कितने एलिमेंट? 3, और टोटल सैंपल स्पेस थे 4, तो यहाँ पे निकाल दो भाई P of E by F किसके इक्वल हो जाएगी? Probability of E intersection F divide by probability of F. तो ई इंटरसेक्शन एफ कितना है बच्चों? वन बाय फोर, और ये थ्री बाय फोर। सिंप्लीफाई करो, one by four multiply four by three, four से फोर कैंसिल, तो कितना आ गया? वन बाय थ्री। ये आंसर हो गया हमारा किस प्रोबेबिलिटी का? At least one is a girl की कंडीशनल प्रोबेबिलिटी। समझ में आई बात? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कोई भी प्रॉब्लम किसी प्रकार की लगे तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you students for watching your channel Nexa Classes.